हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जो आज का हमारा डिस्कशन होने वाला है, मैं आपके साथ एक ऐसी आदत के बारे में डिस्कस करूंगा जो हर trader के अंदर होनी चाहिए। अगर आप ये अपनी ये आदत बना लेते हो, चाहे वो कोई भी trader हो, तो वो उसे करोड़पति बनने में काफी मदद करेगी। तो आइए इस आदत के बारे में डिटेल से समझते हैं। कोई भी पॉइंट मिस मत करना। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करना और इसी तरह के कंटेंट अगर आप देखना चाहते हैं तो बेल आइकन भी प्रेस करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना आपको किस तरह के कंटेंट चाहिए। आप कमेंट कर सकते हैं, अगर हमें टॉपिक अच्छा लगा तो उसका, उसके बारे में हम डिस्कशन जरूर करेंगे। तो ये आदत कौन सी है, पहले हम एक छोटा सा बेसिक समझते हैं। जब भी कोई भी trader ट्रेड करता है उसकी दो ही बातें होती है, प्रॉफिट हो सकता है उसे या फिर लॉस हो सकता है। दो ही चीजें होती है। दोनों ही चीजों में आपके अंदर कुछ ना कुछ इमोशंस बनते हैं। जब आपका प्रॉफिट होता है आप एक्साइटेड हो जाते हो या खुश हो जाते हो, एक खुशी का इमोशन आपके अंदर बनता है। जब आपका लॉस होता है दुख के इमोशंस बनते हैं, स्ट्रेस बन जाता है। अब जब भी प्रॉफिट होता है, जो ये इमोशंस होते हैं आपके, ये आपको कहते हैं और ज्यादा ट्रेड करो और प्रॉफिट करते हैं आज के दिन। और उस केस में भी दो केस बन जाते हैं, या तो आपका प्रॉफिट हो जाता है या फिर आपका सारा प्रॉफिट चला जाता है और कुछ कैपिटल का भी लॉस हो जाता है। इस तरह की चीजें होती हैं। जब आपके लॉस होते हैं तब भी आपके अंदर इमोशंस बन रहे हैं, आप उस उन इमोशंस के चक्कर में आके लॉस को रिकवरी करने की कोशिश करते हो और उस चक्कर में आपके और लॉसेस बढ़ जाते हैं। इसमें भी दो चीजें हो सकती है, या तो आपके लॉस रिकवर हो सकते हैं और आप प्रॉफिट में जा सकते हो, या और लॉसेस बढ़ सकते हैं। मेन खेल हमारा ये नहीं है कि क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है, मेन खेल है हमारा ये जो हम समझना चाह रहे हैं। हम इस इमोशंस के बारे में समझना चाह रहे हैं कि ये इमोशंस आपको किस तरीके से कंट्रोल करते हैं, आपके माइंड को किस तरीके से कंट्रोल करने हैं और आपको इनसे किस तरीके से छुटकारा पाना चाहिए, जिससे कि आप ओवर ट्रेडिंग बंद कर, कर दे, अपने प्रॉफिट को बना के चले, या लॉस में किस कारण से आपकी गलती हुई है उस गलती को पहचान सके। क्योंकि जब आप इन इमोशंस के चक्कर में अगर आप आ गए तो आपके गलती करने के चांसेस बढ़ते चले जाएंगे अगर आप इन इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाए। क्योंकि इन इमोशंस के चक्कर में आके आप मार्केट में अगला ट्रेड ढूंढने की कोशिश करने लगते हो कि एक और ट्रेड कर लेते हैं, क्योंकि कई बार आदत होती है। जैसे लॉस वाले की तो सभी को पता है कि वो लॉस रिकवरी करने के लिए मल्टीपल ट्रेड करने की कोशिश करता है या नए नए जल्दी से जल्दी ट्रेड करने की कोशिश करता है, पर लेकिन जिनका प्रॉफिट हो जाता है उनके मन में एक और मिथ चलता रहता है। कई बार हम भी डिस्कशन करते हैं, वो चीजें एक्सपीरियंस के साथ की जाती है, शुरुआत में नहीं की जाती। क्या गलती करते हैं, कि भाई चलो हमारा एक्स वाई जेड कुछ भी प्रॉफिट हो गया, इस प्रॉफिट को रिस्क पे लगाते हैं या इस प्रॉफिट का 50% रिस्क पे लगाते हैं। देखो ये स्ट्रेटजीज बहुत अच्छी है, लेकिन ये आपके एक्सपीरियंस के साथ अच्छी है। एक बिगिनिंग शुरुआत में अच्छी नहीं है, क्योंकि शुरुआत में आपको अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना सीखना है। ये एक बहुत ही अच्छी Habit है कि आप दूसरी ट्रेड लेने की कोशिश कर रहे हो प्रॉफिट का कुछ हिस्सा रिस्क पे लगा के, क्योंकि आपको घर में कुछ ना कुछ पैसा ले जाता है। पर लेकिन शुरुआत में 100% लगाने की कोशिश करते हैं या बिना लॉजिक के ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, बिना सेटअप के ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि हमारा तो प्रॉफिट हो ही गया, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट चला जाएगा। देखो स्ट्रेटजी का भी एक अलग तरीका होता है कि कौन सी स्ट्रेटजी आप कहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। जो ये अपने प्रॉफिट का रिस्क लेने की स्ट्रेटजी है, ये एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटजी है, लेकिन कहाँ पे आप अप्लाई कर रहे हैं वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज हम इसे ही समझेंगे। आज का हमारा ये जो मैंने बेसिक सा तैयार किया है आपके लिए, ये मैं सिर्फ यही समझाना चाह रहा था कि इसी इमोशंस के कारण आप गलती कर रहे हो या ट्रेड लेने की कोशिश कर रहे हो। ये इमोशंस आपके माइंड को कंट्रोल करते हैं, जिससे कि आप मल्टीपल ट्रेड लेने की कोशिश करते हो। अब यहां पे फिर से एक सवाल उठ जाता है जो कि हमें समझना है कि इस इमोशंस को कैसे कंट्रोल में करें, कम ट्रेड कैसे करें, कि भाई हम अपने माइंड को कैसे कंट्रोल में करें। ये मैंने आपको पहले भी समझाया और मैं फिर समझा रहा हूं। ब्रेक लो, जल्दी से मेरे साथ रिपीट करो। अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। अगर आपका लॉस हो रहा है क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। मेरे साथ रिपीट करो, नीचे कमेंट में भी लिखो, माइंड, अपने माइंड में रिपीट करो। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। अगर लॉस हो रहा है तो क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। ये ब्रेक लेना क्यों जरूरी है? क्योंकि ये आपको सोचने का टाइम देगा, आपके इमोशंस को ये कंट्रोल करेगा, आपको सोचने का टाइम देगा कि अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो क्यों प्रॉफिट हो रहा, किस स्ट्रेटेजी पे प्रॉफिट हुआ, आपकी कौन सी स्ट्रेटेजी ने काम किया, क्या उस ट्रेड में आप और बने रह सकते थे, या किस सिचुएशन पे आपको निकलना था, या कहां से मार्केट रिवर्स हो सकता था, कहां आपको डर लग रहा था, वहां पे मार्केट ने किस तरीके से बिहेव किया, उन चीजों को नोट डाउन करो। अगर आपका लॉस हुआ है, ये ब्रेक आपको सोचने का टाइम देगा, आपने ऐसी कौन सी गलती की, क्या आपने गलत टाइम पे एंट्री ली, क्या आपने गलत सेटअप पे काम किया, या आप सेटअप को पूरी तरीके से समझ नहीं पाए, या लॉजिक गलत था, या किस लॉजिक पे आप काम कर रहे थे, ये भी आपको काफी कुछ सीखने को देगा और वही सीख आपकी लर्निंग को बढ़ाएगी, आपकी अर्निंग को बढ़ाएगी। क्योंकि हमारा मेन पर्पज क्या है, पहला हमारा मेन पर्पज है लर्निंग पे, क्योंकि अगर हमारी लर्निंग बढ़ेगी तो अर्निंग ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी और हमें वहीं पे ही फोकस करना है। तो जल्दी से मेरे साथ रिपीट करो, फिर से हम रिपीट करते हैं। अगर प्रॉफिट होगा तो हम क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। अगर लॉस होगा तो हम क्या लेंगे? ब्रेक लेंगे। यानी कि इस ब्रेक लेने पे ही हमें काम करना है। यही ब्रेक हमारे इन इमोशंस को कंट्रोल में रखेगा।
समझ में आया मैं क्या समझाना चाह रहा हूं कि आपके इमोशंस को कौन सी चीज कंट्रोल में रखेगी? ब्रेक। तो इसलिए मार्केट में ब्रेक लेना जरूरी है, क्योंकि वो आपकी चीजों को आपके सामने रख देगा, प्रॉपर तरीके से सामने रख देगा, आपके एनालिसिस को सामने रख देगा, आपको ओवर ट्रेडिंग करने का मौका ही नहीं देगा। भले कितना भी बेहतरीन सेटअप क्यों ना बन रहा हो। देखो कई बार क्या गलती होती है, मान के चलो आपने यहां पे ब्रेकआउट मिला, आपने यहां पे पोजीशन बना ली, बाइंग कर लिया, आपका टारगेट भी अचीव हो गया, आपको फिर से दिखने लगा कि भाई यहां पे एक और सेटअप बन रहा है। अभी आप ट्रेड लेके बैठे हो, तुरंत आपको माइंड कह रहा है कि एक ट्रेड और ले ले, भाई अभी तक यहां तक गया है मार्केट और यहां से या तो आपको वो सेटअप काम भी कर सकता है, अगर काम कर गया आपके अंदर ओवर कॉन्फिडेंट आ जाएगा और आप बार बार ट्रेडिंग लेने की कोशिश करोगे। या अगर वो काम नहीं करा, आपका सेटअप रिवर्स हो गया, तो आप लॉस इसमें चले जाओगे। पर लेकिन जो ये ब्रेक होगा ये आपको दोनों चीजें समझने में मदद लगेगा। अगर मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड करके ऊपर भी चला गया तब भी आपकी लर्निंग बढ़ रही है, अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके मार्केट नीचे भी गिर गया तो आप मार्केट को देख रहे हो कि भाई मैंने सही ट्रेड नहीं लिया। तो ब्रेक जो होता है, जब आप पोजीशंस लेके प्रॉफिट बुक करके, चाहे आप लॉस बुक कर रहे हैं, जब आप ब्रेक लेते हैं तो आपको मार्केट को एनालाइज करने में काफी मदद मिलती है, लर्निंग करने में मार्केट के बारे में काफी मदद मिलती है, क्योंकि मेन पर्पज हमारा वही है, लर्निंग का ही हमारा मेन पर्पज है। समझ में आया मैंने क्या समझाया? जल्दी से मेरे साथ रिपीट करो। प्रॉफिट होगा, बार बार रिपीट करो, अपने माइंड में भी आपको रिपीट करना है। जब आप वीडियो नहीं देख रहे होंगे, मार्केट खुलने से पहले आपको अपने माइंड में रिपीट करना है। प्रॉफिट होगा ब्रेक लेंगे, लॉस होगा ब्रेक लेंगे। समझ में आया? माइंड खुलते ही, ओ मार्केट खुलते ही अपने माइंड में रिपीट करो, जब भी मौका मिल जाए रिपीट करो। अगर एक प्रॉफिटेबल trader आपको बनना है, ये ब्रेक ही आपकी मदद करेगा। समझ में आ गया? तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बताना आज का टॉपिक कैसा लगा। देखो वीडियो इतनी लंबी होगी लेकिन समझने लायक इसमें सिर्फ एक ही बात थी, बाकी चीजें जो आपको बताई गई वो आपका एक बेस तैयार करने के लिए बताई गई। मेन चीज वही थी कि ब्रेक लेना है, कब ब्रेक लेना है, चाहे प्रॉफिट हो तब भी ब्रेक लेना है, चाहे लॉस हो तब भी ब्रेक लेना है। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दो। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.